नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन gopashtmi का पर्व मनाया जाता है। इस दिन gaumata ki puja का विधान शास्त्रों में किया गया है। मान्यता है कि gopashtmi के दिन गाय में समस्त देवी देवताओं का वास होता है, इसीलिए इस दिन gaay ki puja करने से सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद हमें मिलता है। इस वर्ष यह पर्व 1 नवंबर 2022 को मनाया जाएगा। हिंदू पंचांग के अनुसार इस वर्ष gopashtmi के दिन अभिजित मुहूर्त का निर्माण हो रहा है, जो कि यश और धन प्राप्ति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। कार्तिक शुक्ल पक्ष पर अष्टमी तिथि का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। यह मुहूर्त gaay ki puja के लिए सर्वश्रेष्ठ रहेगा। gopashtmi के दिन सुबह जल्दी जागकर स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद गाय और उसके बछड़े को माला पहनाकर तिलक लगाएं। फिर gaay ki puja करें और उन्हें भोग चढ़ाएं। गाय को अपने हाथों से भोजन कराना चाहिए और मंत्र का उच्चारण करना चाहिए, जिसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे कि गाय को कौन सी चीजें खिलाने से कौन सा फल मिलता है और गाय को भोजन खिलाते समय कौन से मंत्र का उच्चारण करना चाहिए, जिससे हमें मां कामधेनु का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस मंत्र का उल्लेख हमारे पुराणों में मिलता है। प्राचीन काल में ऋषि मुनियों ने इस मंत्र की रचना की है। कहा जाता है कि इस मंत्र का उच्चारण करके गाय को भोजन खिलाने से आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। दोस्तों, प्राचीन वैदिक काल से ही हमारे ऋषि मुनियों ने इस संसार के प्रत्येक जीव को अभयदान दिया है। हमारे पुराणों में भी यह कहा गया है, मनुष्य को पशु पक्षियों को सम्मान देना चाहिए। पुराणों में ऐसे कई प्राणियों का वर्णन मिलता है जो देवताओं के वाहन के रूप में जाने जाते हैं, जैसे गरुड़ भगवान विष्णु का वाहन है, नंदी भगवान शिव का वाहन है, मोर कार्तिकेय जी का तो मूषक भगवान गणेश जी का वाहन है। इसी कारण से ये सभी पशु पक्षी हमारे लिए पूजनीय है। इन्हें हमें कभी कष्ट नहीं देना चाहिए। लेकिन सभी प्राचीन ग्रंथों में gaumata को सबसे अधिक पवित्र और पूजनीय माना गया है। गाय को सभी प्राणियों की माता कहा गया है। प्राचीन काल में गाय को गोधन कहा जाता था। भगवान श्री कृष्ण ने भी गाय को सर्वश्रेष्ठ कहा था। श्री कृष्ण को गाय अत्यंत प्रिय है। उन्होंने अपने जीवन काल में गाय की बहुत सेवा की थी। गरुड़ पुराण में भी gaay ki puja करने का उल्लेख मिलता है। gaay ki puja करने से तथा गाय की सेवा करने से मनुष्य सभी पापों से मुक्त हो जाता है। गाय की सेवा करने वाला मनुष्य नरक की वैतरणी नदी को गाय की पूंछ पकड़कर पार कर लेता है। उसे नरक में जाने का भय नहीं रहता है।
शास्त्रों में कहा गया है, गाय में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है, इसीलिए गाय सबसे अधिक पूजनीय है। मनुष्य को अपने जीवन काल में गाय की सेवा अवश्य करनी चाहिए। गाय की सेवा करने मात्र से उसके समस्त दुखों का अंत होता है। श्री कृष्ण कहते हैं, जब इस संसार में गाय नहीं होगी, महाप्रलय से ही संसार का विनाश हो जाएगा। श्री कृष्ण कहते हैं, जब धरती पर सभी गायें अचानक ही मरने लग जाएं, तब कलयुग अपनी चरम पर होगा और विनाश के समय की शुरुआत होगी। इसीलिए प्रत्येक मनुष्य का यह कर्तव्य है कि वह गाय की रक्षा करे और उनकी सेवा करे। श्री कृष्ण कहते हैं, जो भी मनुष्य गाय की नित्य सेवा करता है, उन्हें भोजन कराता है, गाय उसके ऊपर आने वाली सभी विपत्तियों को हर लेती है। दोस्तों, गाय के सींगों की जड़ में देवी पार्वती का वास होता है, इसीलिए वहां पर कुमकुम अवश्य लगाना चाहिए। गाय के सींगों के मध्य में भगवान शिव विराजमान रहते हैं। गाय के मस्तक में ब्रह्मदेव रहते हैं। कंधे में देव गुरु बृहस्पति का वास है। ललाट में वृषभारूढ़ भगवान शंकर होते हैं। कानों में अश्विनी कुमार का वास है। गाय के नेत्रों में सूर्य और चंद्रमा रहते हैं। गाय के दांतों में समस्त ऋषि गणों का वास होता है। गाय की जीभ में देवी सरस्वती, वक्षस्थल में तथा पिंडलियों में सारे देवतागण वास करते हैं। गाय के खुरों के मध्य में गंधर्व तथा अग्रभाग में भगवान अनंत रहते हैं। पिछले भाग में सभी अप्सराओं का वास होता है। गाय के नितंब में पितृगण रहते हैं। भ्रिकुटी मूल में तीनों गुणों का वास बताया गया है। गाय की पीठ में यमराज तथा गोमूत्र में गंगा विराजमान है। गाय के गोबर में लक्ष्मी का वास है और दूध में सूर्य देव निवास करते हैं। गाय के दूध में स्वर्ण तत्व पाया जाता है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद रहता है। इस प्रकार से गाय के अंदर सभी देवी देवताओं का वास होता है। ऐसी पवित्र और दयालु तथा निष्पाप gaumata की सेवा हमें अवश्य करनी चाहिए। इससे हमें समस्त देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। गाय की सेवा से बढ़कर संसार में कोई दूसरा कार्य नहीं है। शास्त्रों में कहा गया है, गाय के खुरों से उड़ने वाली धूल किसी पर गिरती है तो उस मनुष्य के समस्त रोगों का और पापों का नाश होता है। जो गाय की सेवा करके मरता है, उसे मृत्यु के बाद श्री कृष्ण के धाम गोलोक में स्थान मिलता है। पुराणों में कहा गया है, गौ माता के मस्तक को छूने से समस्त प्रकार के दोष मिट जाते हैं। गाय की पीठ को छूने से व्यक्ति की अकाल मृत्यु टल जाती है, क्योंकि वहां पर यमराज निवास करते हैं। दोस्तों, gaumata का जितना भी गुणगान किया जाए उतना कम ही है। gaay ki puja का सबसे अधिक महत्व gopashtmi के दिन होता है। यदि आप gopashtmi के दिन गाय को ये चीजें खिलाते हैं तो आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है। शास्त्रों में गाय को अलग अलग चीजें खिलाने के अलग अलग फल बताए हैं।
आइए जानते हैं gopashtmi के दिन हमें गाय को कौन सी चीजें खिलानी चाहिए। गाय को भोजन खिलाते समय इस मंत्र का उच्चारण करने से हर मनोकामना पूर्ण होती है। वह मंत्र इस प्रकार है। ओम सर्वदेवमये देवी लोक नाम शुभ नंदिनी, मातर ममा भीषितम सफलम कुरु नंदिनी। शास्त्रों के अनुसार gopashtmi के दिन गाय को गुड़ का भोग लगाने से सूर्य देव की कृपा प्राप्त होती है और व्यक्ति को यश तथा मान सम्मान की प्राप्ति होती है। gopashtmi के दिन गौ माता को चावल और रोटी खिलाते हैं तो भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी प्रसन्न होते हैं और सुख समृद्धि प्रदान करते हैं। वहीं मीठी रोटी खिलाने से धन संपत्ति में कई गुना वृद्धि होती है। यदि gopashtmi के दिन आप गौ माता को तिल अथवा तिल से बने लड्डू खिलाते हैं तो इससे आपके द्वारा जाने अनजाने में हुए सभी पापों से मुक्ति मिलती है। पूर्व जन्म के सभी दोष नष्ट हो जाते हैं और पितरों का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। अगर आप gopashtmi की दिन गाय को गेहूं का भोग लगाते हैं तो आपको गुणवान संतान की प्राप्ति होती है। मां कामधेनु आपकी पुत्र प्राप्ति की मनोकामना को अवश्य पूर्ण करती है और ऐसी संतान बहुत तेजस्वी और बुद्धिमान बनती है। gopashtmi के दिन गाय को जौ खिलाने से उत्तम आरोग्य की प्राप्ति होती है। यदि आपके घर में कोई व्यक्ति लंबे समय से बीमार चल रहा है अथवा किसी बीमारी से पीड़ित है तो gopashtmi के दिन उस व्यक्ति के हाथ से गाय को एक मुट्ठी जौ अवश्य खिलानी चाहिए। इससे रोगों से छुटकारा मिलता है और व्यक्ति की आयु लंबी होती है। गाय को शक्कर का पानी पिलाने से भी बीमार व्यक्ति ठीक हो जाता है। मन में अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हुए माता कामधेनु के मंत्र का उच्चारण करते हुए गाय को शक्कर मिश्रित पानी अवश्य पिलाएं। इससे बीमार व्यक्ति जल्दी ही ठीक हो जाता है। gopashtmi के दिन गाय को गन्ने का रस पिलाने से घर में सुख शांति आती है। परिवार के सदस्यों में प्रेम बढ़ता है। घर से क्लेश खत्म हो जाता है। यदि भौतिक सुखों की कामना है तो भी मनुष्य को gopashtmi के दिन गाय को गन्ने का रस पिलाना चाहिए। गाय को शहद खिलाना बहुत ही शुभ फल प्रदान करता है। व्यक्ति को सभी भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है और वह दोषों से मुक्त हो जाता है। यदि व्यक्ति कर्ज से परेशान है तो gopashtmi के दिन गाय को हरा चारा अवश्य खिलाएं और गाय की प्रदक्षिणा करके कर्ज से मुक्ति की प्रार्थना करे। gaumata को बूंदी के लड्डू खिलाने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है।
जीवन सुखपूर्वक बीतता है। गुड़ और चना gaumata को बहुत पसंद होता है। इसे गौ माता को खिलाने से वह सबसे अधिक प्रसन्न होती है। इससे मनुष्य संसार के सभी कर्जों से मुक्त हो जाता है और उसे कभी दुखों का सामना नहीं करना पड़ता है। अगर कोई गौ माता को रोटी में गुड़ रखकर खिलाता है तो उसकी हर क्षेत्र में उन्नति होती है। लगातार उसे तरक्की मिलती जाती है। उसे हर कार्य में सफलता मिलती है और उसके मान सम्मान में वृद्धि होती है। माना जाता है कि gopashtmi के दिन गाय को केला खिलाने से व्यक्ति की आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। उस पर मां लक्ष्मी की कृपा बरसती है और चारों दिशाओं से उसके पास धन का आगमन होता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप gopashtmi के दिन gaumata को ये चीजें अवश्य खिलाएं। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें। कमेंट में जय श्री कृष्ण और जय गौ माता अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का धन्यवाद।